गुड मॉनिंग और अभी सुबह सुबह मेरा सारा काम हो चुका है और अभी कितना नौ सवा नौ बज रहे होंगे और अभी मैं मंदिर जाने के लिए तियार हो रही हूं क्योंकि शनिवार को कोशिश करती हूं वैसे हमेशा नहीं हो पाता जब मौका मिलता है चली जाती हूं तो फटा फट से में चोटी वनालू अब वापस से अपनी चोटी वाली उस पर आ गई हूं मैं चाहे हेर स्ट्रेट कराया हो चाहे जो कराया हूं चोटी तो जरूरी है और यहां पे कमल जी सबजी वब जी काट रहे हैं और मैं मंदिर से आ चुकी हूं आने के बाद मैं कोई समान अच्छा निहीं होता तो इतने साल से चल रहा था और कुछ नहीं वह था और क्रण जी के चूते ही पता है नहीं जो चीज हाथ लगाते हैं उसको तोड़ तार के रख देते हैं और वह एक्शली उसमें खतम था तो उनने तेल उसमें डालना था खुलनी रहा था उन्होंने पता हैं नीचे गिर किया और उपर का जो वह उता है अनब्रेकेवल ग्लास टाइप का जो प्लास्टिक होता है वह तूट किया तो मुझे दूसरा लेना है ओयल डिस्पेंसर लेकिन मैं सोच रही हूं जब भी मैं काट में डाल का ओर करने वाली होती हूं तो कमल ज जो उनका डिपार्टमेंट नहीं है उसमें और आजकल जैसे की सुबह मदरीन लौ जाती है तो कई बार क्या होता है कि मैं लेट हो रही होती हूं जैसे मैं उपर पुझा करने वगरा चली जाती हूं तो कमल जी क्या करते हैं वह बैट जाते हैं मतलब वह बैट क्या मां के उसके बाद मेरा कहना होता है तो वह चले जाते है और फिर उसके बाद खाल जो देखते हैं उसके बाद मेरा किछन का जो मेरा काम जो गया है और आज मुझे वैक्सीन लगवाने जाना है सेकिंड डूल जो कि मेरा बिल्कुल दिल नहीं कर रहा है और मेरे बस में होता तो मैं तो नहीं लगवाती लेकिन क्या बोलू जब रहना है भारत में तो लगवाना ही पड़ेगा और मैं फाइनली ये नेल पेंट रिमूवर लेके आ गई ये मैं सुबह मंदीर गई थी तो मैंने उसको बोला श यह तो मतलब इतना ज्यादा डाइलूटेड नहीं है लोकल है यह तीस रुपे का पड़ा एक्चुली जो मेरे पास पहले था वह शीट टाइप का जो होता है वह मतलब भी तरुदर रख दिया बच्चों ने पच्चों ने क्या देवरानी के बच्चे ने तो वह नहीं मिल हुआ है कया है के तेयार हो चुकी हुआ को मैं जा रही हूं मंप होस्पिटल वयक्सीन लग depreciate कर मास्क मुझे ये मिला मैंने ये पहन लिया और वैक्सीन लगे चुकी हुआ हुँ और कमल जी चात्में गए ते हमने तो मैं तो क्ना जाते हुआती और पहली बह यह भी आई क्योंकि आज पूरे दिन ऐसे ही पहले सुवे मंदिर चली गई और उसमें दोप में भूमने लगी और रास्ते में मामिल गई थी मतलब मेरी मदरें नो और मैसे ही आज हो रहा है पूरे दिन और अभी जारियों में कपडे चेंज करने कि तब कुछ है ऑस्पिटल में भी लग के मैं इसमें डाला है दो पत्तों को और उसको बाल के यह मैं पीऊंगी इम्म्यूनिटी बढ़ाने के लिए क्योंकि बुखार उखाड़ना हो जाए और गिलोग का काढ़ा हो गए मैंने बना के रख लिया था लेकिन मैं बाद मीं पीऊंगी और यह शाम को मतलब मैं थोड अपनी ज्यादा वीक्नेस नहीं लग रही थी जैसे पिछली बार तो बहुत जादा मिलत खराब हो गई थी लेकिन मैं फिर भी थोड़ा तो नोटंकी हो जाता है कि वेक्सिल लगा के तो इसान करती हूं मैं लोंके उपए तो बस यह चादरवादा चेंज कर लेती हूं और अपर जाना तो जाना होगा तो एक्चली मम्मी और सिस्टर मार्केट गए थे तो मैंने का कि यह होते हुए जाना क्योंकि फिर श्रया को जाना होगा तो मैंने बोलकि इधर होते हुए जाना मैं तो आज कहीं जाऊंगी नी क्यूंकि मैंने वैसे भैक्सिन लगवाई है क्योंकि और काम में नहीं सोचुन ना खाँ बाहर का लेकिन समूसे तो लाना अनिवारे हो गया है ममी तो खाती नहीं है बाहर का सही है कि अज़ा चैन मेंने की अजोमा शैड़ने Yep2 को बस बैठने कि था पाइस कर 우리가 चाहिए मने में कि ऑसके बद हम लोग चले गहे थे फोड़ी दिर थी कुछ दूरी तक बंदों को च locked ने तो फिर उसके बाद हम लोग मजदूरी में लगे हुए हैं तो मैं चटनी के लिए वो धनिया पुदीना ये सब कर रही हूं मत दो दिन की चटनी बन जाएगी और कमल जी सब्जी काट रहे हैं कह रहे थे मैं बनाऊंगा सब्जी मैं निका रहने तो अब मत बनाना सब्जी न मैं चटनी पीच देता हूं मैंने चलो ठीक है क्योंकि अभी कमल जी ने मिक्सी चलाना और वाशिंग मशीन चलाना दो चीजे रिसेंटली सिखी हैं और ये सब्जी है इसमें चने जो चना होता है चने की डाल बोधा डाली है मैंने थोड़ी तर भीगोने के बाद उसमें ड और दिन की दाल भी थोड़ी सी पड़ी है और सब्जी तो बनी गई थी बहुत जल्दी बन जाती है सब्जी काट दिया था कमल जी ने पस फटा फट से रोटी बनाओंगी बस हो गया अजका वेलकम बेक फ्रेंड्स और लास्ट व्लॉग अगर आपने लोगों ने देखा ह अपको पिछले व्लॉग में ने दिखाया था मेरी सिस्टर साधियान लेके आई थी वह अपने सस्वार वालों के लिए तो अच्छली मेरी मदर इनलो ने जब वो जा रही थी तो वो मार्केट से आके यहां होते हुए जा रही थी तो मैं भी खड़ी थी तो जब मेरी मदर अच्छली मेरी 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 वो मार्केट से शॉपिंग करके आई थी, तो फिर तम मुझे समझाया, फिर कमल जी बोल रहे तुम लेडीज का यही काम है कि वस इधर का उधर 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 उधर, बन्दब हो ऐसे ही बोलते रहते हैं में कोर्मा को, तो फिर तब ही मारी होई कह रही, नहीं नहीं, दे यही एक्ष्ण तो बेर टाई तो मेरते हो ऑनलम सब एक्ष्ण लागवाया था तो मेरे को डर से ही नहीं है, दिक्हार को सब खनेह थ зад tuo एका कहता है और यह मैने कमल जी शुपा मंगाया जिए क्योंकि वह जो गूलेगे, कि गर में उतने कपड़े ह में तो उससी वेसे दोन चाहे शिफोनों कुछ भी पहन लेते हैं और कॉटन में भी उनको मतलब एक स्पेसिफिक पसंद होती है जैसे कि जाहे वह कैसी भी अच्छा हो अच्छा हो लेकिन अपना होते है हर बंदेगा जैसे मुझे भी लगता है कि मुझे हाई यह पसंद है तो मुझे पहनना चीज है वह कैसा भी लगे तो ऐसे हैं तास बहु एक जैसे दिखाती है यह साड़ी है यह साड़ी है मैंने मरून कलर में होंगाया और मम्मी कहा रही थी कि बहुत अच्छे-चे कलर से लिखें लेकिन मतलब लाइड शेट में थे हैं गर्मियों के फिर अप से तो लेकिन में किसी के अपनी पसंद होती तू उनको मरून कलर जादा पसंद है उन्होंने बोला था मुझे अर शॉल में भी भोला था तो स्वेटर तो मैंने खरीद के रखा हुआ है और शॉल तो भीद िया था त तो यह है, ब्लाउस पीस है, तो ब्लाउस पीस मैं देखती हूँ, अगर उनका नाप होगा तो पिर मैं सिलवा दूँगी, और जैसे कि थाड़ी अब देखती हो कौन सा दिन है उस दिन, 26 को Tuesday है तो Tuesday को पहेंगी नए कपड़े नहीं पहनोंगी, तो कल या पर्सोन को पहनोंगी ट्राइ कर लेने, क्योंकि होता है कि नए कपड़े उस दिन ही पहनने, थाड़ी मुझे तो बहुत पसंद आई, उन्हें भी पसंद या अच्छा लग रहता है क्योंकि कल हम लोग सोच रहें कि वाशियं क्योंकि वाशिय निए भी भी खतम क्या बहुत चलती भी नहीं तो कमाजी नहीं उसका अईसा अन्दास किया और उसके बाद हम लोग देख रहेते हैं फुली Aautomatic फिर फुली Aautomatic देखे देखें फिर य मैं अपने पजया में ले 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 लेते हैं पैसे भी बचेंगे और उसकी वाद जो कमल जी का शौक है ने अभी मशीन चलाना सीखा है वो पूरा हो जाएगा कि उनको अपने पजामा अगरत हो तो भी देखती हूं मैं अभी इग्जेक्ली मुझे पता निए कि कौन सा लेना है तो जैसा बन पड़ेगा और पिर चबिस का क्या रहता है वो भी देखती हूं क्योंकि गिलोई का काढ़ा तो मैंने इग्लास भर के पीलिया दर के कारण मैंने पहले ही वो ले ले लेती हूं प्रिकॉशन और वहां जो वो इंजेक्शन लगा रही थी तो उस समय मुझे ऐस जाए लगा था कि मैं हाथ तो थादे दुट क्योंकि मुझे पता है नहीं क्या इंजेक्शन से ना मतलब ऐसे ब्लेड़ से काट रहता है जैसे कि अजीव साही होता है जैसे कि कुछ दिमाग में वह नहीं लग जाता है तो जैसे तेजलिए नाज उतना दर्ज नहीं हुआ तो फिर बहुत ऑन चाह्या था है तो पटते नहीं क्यां होगारे नहीं होगा फिर वैð बैटी ती मुझे लगा है नहीं क्यों क्छ एसे लग और कहले है पिर एलग लग ज़ा है तो यह दो जो ठीक है और दूसरा उर उसके चोटे है भी तो बच्को को ह electronics नहीं होता है दिन मेंद्क वाधर इंलो ifattr अगर उनका मन करें जहा रहेंगे तो यहां रहने जहा हैं और इसका वई बच्चे के चक्कर में तो वो लो रहना ही पड़ता है क्योंकि बहुत चोटा कि अए तीन साला है यह वह पता है कितने चाहिक बत्रणाक बच्के होते हैं तो बस यही रेजन है और और क्या बस यही रेजन है कि वो छोटे वाले के पास रहती है क्योंकि मतलब जब भी गाउं से आती है तो मोस्ली वहीं पे रहती है और दिम में वो मतलब इधर भी रहती है और जो मिर जिट जी है उंधर भी चली जाती है लेकिन वहीं पे रहती है क प्रकिली बाइ बाइ बाइ